दोस्तों, मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि अगर आपने इसका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एपिसोड नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप प्लीज़ जाओ और फर्स्ट और सेकंड और थर्ड एपिसोड देखो, तभी आपको ये फोर्थ एपिसोड अच्छी तरह समझ आ पाएगा और तभी आप इस स्टोरी को थोड़ा समझ पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रोहन रिया को घर पे लेके जा रहा था, बट रोहन के दिमाग में चल रहा था कि नहीं यार, क्या क्या सवाल पूछेंगे, क्या क्या पूछेंगे घर वाले मुझसे, लोग पूछेंगे, मैं ऐसे कैसे इस लड़की को अपने घर पे ले जाऊं। और रोहन अपने दिल और दिमाग से लड़ने लगा कि यार मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा, मैं इस लड़की यहीं पे छोड़ के जाऊं या फिर घर पे लेके जाऊं। और एंड में रोहन ने तय किया कि मैं इस लड़की को यहीं पे छोड़ के जाऊंगा, मैंने इसको वहां से तो बचा लिया है, अब मैं अपनी लाइफ बर्बाद नहीं करूंगा इसको घर पे ले जाके। रोहन ने कार रोकी और उस लड़की की तरफ देखा, बट रोहन उसको नीचे उतार ही नहीं पाया। रोहन उसको देखता रह गया, उसकी हालत देखता रह गया। रोहन में हिम्मत ही नहीं हुई कि वो उसको उस कार से नीचे उतार के वहाँ पे छोड़ के जाए। रोहन ने बहुत कोशिश की, आधे घंटे तक कार वहाँ पे खड़ी करके रोहन खड़ा हुआ था, बट रोहन की इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो उस लड़की को कार से बाहर निकाले और वहाँ पे छोड़ जाए। रोहन ने काफ़ी सोचा, काफ़ी सोचा, एंड में रोहन ने फैसला लिया कि नहीं यार, मैं इसको यहाँ पे नहीं छोड़ सकता, चाहे कुछ भी हो, बट ये अब मेरी जिम्मेदारी है एक तरीके से, और लोगों ने इसके इतना बुरा किया, मैं इसके बुरा नहीं कर सकता, लोग कुछ भी कहें मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं इसको यहाँ पे नहीं छोड़ूंगा। और रोहन उसको अपने घर पे ले गया और घर पे ले जाने के बाद रोहन जैसा सोच रहा था वैसा ही हुआ। रोहन की फैमिली कहने लगी, ये लड़की कौन है और ऐसी हालत में तू इसको कैसे लेके आया है, आखिर ये है कौन? रोहन ने अपनी फैमिली को जवाब नहीं दिया और उस लड़की का ट्रीटमेंट कराने की सोची। बट जैसे ही डॉक्टर आया, डॉक्टर ने कहा ये पुलिस कंप्लेंट है, बिकॉज लड़की के सेक्सुअल पार्ट बुरी तरह से डैमेज हो चुके हैं, ये एक पुलिस केस है, मैं बिना पुलिस के इसका इलाज नहीं कर सकता। रोहन ने डॉक्टर से कहा प्लीज़ आप इसका इलाज करो प्लीज़। रोहन नहीं चाहता था पुलिस वगैरह के झंझटों में पड़े, बिकॉज रोहन एक सीधी सादी फैमिली से था और उसको पुलिस वगैरह के झंझट से बहुत डर लगता था। जी हाँ, ये भी सच है कि सीधे साधे लोग अक्सर पुलिस के पास जाने से डरते हैं, मुझे नहीं पता क्यों, पर एक बात कहूँ, पुलिस इतनी भी बुरी नहीं थी, वो हमारी सुरक्षा के लिए होती है। कभी कभी हमें पुलिस पर भरोसा भी कर लेना चाहिए। पर रोहन ने ऐसा नहीं किया। रोहन को बहुत डर लग रहा था कि नहीं यार, पुलिस क्या क्या सवाल उठाएगी, क्या क्या होगा। रोहन में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो पुलिस के पास जाए और डॉक्टर भी अपनी जगह पे अड़ा रहा कि मैं इसका ऐसे इलाज नहीं कर सकता हूँ, ये पुलिस केस है, इसके साथ रेप हुआ है बुरी तरह से, मैं इसका इलाज नहीं कर सकता हूँ, इस लड़की की जो सेक्सुअल पार्ट है वो बुरी तरह से डैमेज हुए हैं, मैं इसका ऐसे इलाज नहीं कर सकता हूँ। रोहन की फैमिली ने भी फिर डॉक्टर को समझाने की कोशिश की कि प्लीज़ आप बात समझो और इसका इलाज कर दो, जबकि रोहन की फैमिली को कुछ पता नहीं था, लेकिन रोहन की फैमिली ने फिर भी लड़की की हालत देख के डॉक्टर को कन्विंस किया और एंड में वो डॉक्टर वहाँ से चला गया। उसने इलाज नहीं किया, पूरा कन्विंस होने के बाद भी उस डॉक्टर ने उसका इलाज नहीं किया। तभी रोहन की मम्मी ने कहा मेरी एक फ्रेंड है जो कि काफ़ी अच्छी डॉक्टर है, मैं उसको बुलाती हूँ, वो मना नहीं करेगी इसका इलाज करने से। रोहन की मम्मी ने अपनी फ्रेंड को फ़ोन किया और वो आई, बट उसका भी यही था कि पहले पुलिस कंप्लेन लिखी जाएगी, मैं फ्री इलाज कर पाऊँगी। बट रोहन की मम्मी ने उसको समझाया कि प्लीज़ बात समझो, तो वो मान गई और उसने इलाज किया।
इलाज करते करते बहुत टाइम हो गया और काफ़ी लंबा रिया का ट्रीटमेंट चला। धीरे धीरे रिया ठीक होने लगी, रिया होश में आने लगी। रिया को ड्रग्स का इतना ओवर डोज दिया था कि वो बिल्कुल नशे में हो चुकी थी, बट धीरे धीरे ट्रीटमेंट के बाद वो होश में आने लगी और उसने सबसे पहले रोहन से पूछा, तुम कौन हो? रिया को डर लग रहा था कि कहीं मेरे साथ फिर कुछ बुरा ना हो। रिया रोहन से ही बहुत डर रही थी और रोहन से पूछ रही थी, तुम कौन हो और मुझे यहाँ पे ऐसे क्यों लाए? प्लीज़ मुझे जान दो, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ। रोहन समझ चुका था कि ये बहुत अंदर से डर चुकी है। रोहन उसके पास बैठा और रोहन ने हिम्मत दिलाई कि मेरे को गलत मत समझो, मैं तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं करूँगा। और रोहन ने पूरी बात बताई, तुम्हारे साथ ऐसे ऐसे हुआ था, मैं वहाँ से तुम्हें लेके आया हूँ और तुम्हारा ट्रीटमेंट चल रहा है। फिर भी रिया को भरोसा नहीं हुआ। कैसे भरोसा करती, क्योंकि इतने बुरे लोग जो मिले थे उसको अपनी ज़िंदगी में। और रिया रोते हुए उससे बोलने लगी, प्लीज़ मुझे यहाँ से जान दो, मैं थक चुकी हूँ, प्लीज़ मुझे यहाँ से जान दो, या फिर मेरे ऊपर एक रहम कर दो, मुझे ज़िंदा मार दो यहीं पे, मैं वो नहीं जीना चाहती, मैं हार चुकी हूँ, मैंने बहुत कोशिश की लड़ने की, बट मेरे में अब हिम्मत नहीं है, मैं अब जीना नहीं चाहती, प्लीज़ मुझे मार दो प्लीज़। रोहन ने कहा, तुम पागल हो गई हो, मैं जानता हूँ तुम बहुत बुरे लोगों से टकराई हो, बट अब तुम मेरे साथ हो और कोई तुम्हें कुछ नहीं कर सकता, जब तक तुम मेरे साथ हो कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, टेंशन मत लो। धीरे धीरे काफ़ी टाइम तक रिया और रोहन के पास ही रही और देखते ही देखते पाँच महीने होने को आ गए। रिया पूरी तरह से ठीक हो चुकी थी, रिया पूरी तरह से होश में आ चुकी थी और रोहन से भी रिया की काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग बन चुकी थी। बट रिया को यहाँ पे नहीं रुकना था, रिया को एक नई ज़िंदगी मिल चुकी थी, वो खुश रह सकती थी। बट रिया इतनी कमज़ोर नहीं थी जिन लोगों ने रिया के साथ ये सब किया, रिया उनको माफ़ कर दे या छोड़ दे, और वो लोग माफ़ी के भी काबिल नहीं थे, तो रिया उनको माफ़ क्यों ही करेगी। रिया ने ठान लिया था कि उसको कुछ ऐसा करना है कि कभी किसी के साथ गलत होते हुए देखे वो उसकी मदद करने के लायक बन सके। रिया ने सोच लिया था कि उसको एक आईपीएस ऑफिसर बनना है। रिया ने काफ़ी मेहनत की, दिन रात एक कर दिया और वो आईपीएस ऑफिसर बन गई। उसकी लगन, उसकी मेहनत रंग लाई और वो एक दिन आईपीएस ऑफिसर बन गई। आईपीएस ऑफिसर बनने के बाद सबसे पहले उसने राकेश को सबक सिखाया। जो राकेश ने उसके साथ किया था वो माफ़ी के काबिल नहीं था, because अगर राकेश ऐसा नहीं करता अपने टाइम पास के लिए तो रिया की ज़िंदगी इतनी बदतर नहीं बनती। उसने राकेश को सबक सिखाया और राकेश के ऊपर केस चलाया। फिर वो गई उस गांव जहाँ पे वर्जिनिटी जैसी एक घटिया परंपरा चलती है कि अगर लड़की वर्जिन नहीं है तो उसको धक्के मार के निकाल दिया जाता है वहाँ से। रिया ने पूरा वहाँ का सिस्टम बदल दिया। उसने आईपीएस ऑफिसर की पावर दिखा दी। काफ़ी लोग उसके खिलाफ थे, काफ़ी लोग, बड़े-बड़े नेता तो उसके खिलाफ हो गए because उस गांव की सोच काफ़ी थी। बट रिया ने फिर भी हार नहीं मानी और रिया लड़ती रही सिस्टम से और उन गांव वालों से, और आखिर रिया ने वहाँ का सिस्टम चेंज कर ही दिया। वो घटिया परंपरा वहाँ से ख़त्म कर ही दी। कहते हैं ना, घायल शेर बहुत खतरनाक होता है, उसी तरह घायल लड़की बहुत खतरनाक होती है। सच में रिया ने वहाँ का पूरा सिस्टम बदल दिया और ये जो वर्जिनिटी चेक करने जैसी घटिया परंपरा थी उसको पूरी तरह से उस गांव से ख़त्म कर दिया। अब बारी थी उस आदमी की वो आदमी वो शहर छोड़ के भाग चुका था और रिया ने काफ़ी ढूँढने की उसको कोशिश की, पर रिया को वो आदमी नहीं मिला। रिया ने काफ़ी कोशिश की, काफ़ी कोशिश की, पर रिया को वो आदमी नहीं मिला। एंड में रिया ने सोच लिया कि शायद मेरा बदला पूरा नहीं हो सकता और वो रोहन के साथ एक लाइफ जीने लगी। रोहन ने एक दिन उसको प्रपोज किया और रिया ने हाँ बोल दी, बिकॉज़ रोहन ही वो था जिसने रिया की पूरी ज़िंदगी सेव की, रिया की ज़िंदगी बचाई। रोहन ने साबित कर दिया था कि हर एक इंसान बुरा नहीं होता, कहीं ना कहीं इस दुनिया में अच्छाई भी है। रोहन ने ये बात साबित कर दी थी। रोहन नहीं होता तो शायद रिया इतना कुछ नहीं कर पाती, शायद रिया वहीं दब दब के मर जाती, बट रोहन ने उसको हिम्मत दी और रिया को थोड़ी हिम्मत मिलने के बाद रिया ने भी दिखा दिया कि लड़की कमज़ोर नहीं होती। हम लड़की को कमज़ोर समझते हैं बट वो कमज़ोर नहीं होती। रिया ने भी ये बात साबित कर दी। उसके बाद उन दोनों ने शादी कर ली, बट उनको एक भी बच्चा नहीं हुआ, बिकॉज़ रिया के जो सेक्सुअल पार्ट थे वो बुरी तरह से डैमेज हो चुके थे, इसलिए रिया को बेबी नहीं हो सकता था। बट रोहन को इस चीज़ से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। उन दोनों ने डिसाइड किया कि वो अनाथ आश्रम से एक बेबी अडॉप्ट करेंगे। रोहन की फैमिली काफ़ी खिलाफ थी रोहन के, बट जैसे जैसे टाइम हुआ रोहन की फैमिली भी मान गई और रिया को रोहन की फैमिली ने भी एक्सेप्ट कर लिया। बट रिया के मन में एक गिल्ट अभी भी था उस आदमी को सजा ना दे पाने का। रिया के मन में ये गिल्ट आज भी था कि क्या वो आदमी किसी और लड़की की भी ज़िंदगी बर्बाद कर रहा होगा, काश मैं उसको सजा दे पाती। रिया इस गिल्ट में ज़िंदगी भर रहेगी नहीं। कहते हैं ना, कर्मा नाम की भी एक चीज़ होती है, अगर तुम किसी का बुरा करो तो पलट के तुम्हारे पास ज़रूर आता है। ये दुनिया गोल है मेरे भाई, तुम किसी का बुरा करोगे तो बच नहीं सकोगे। एक दिन मॉर्निंग में रिया न्यूज़ देख रही थी और रिया ने न्यूज़ में देखा एक शेर ने एक आदमी को बुरी तरह से नोच के जिंदा खाया। वो रिया देख के हैरान हो गई, बट जब उस आदमी का चेहरा दिखाना तो वो वही आदमी था जिसने रिया के साथ इतना गलत किया था। रिया बहुत खुश हुई है न्यूज़ देख के और रिया को समझ में आ गया कि भगवान भी है। अगर कोई तुम्हारे साथ बुरा करे तो अगर तुम उसका बदला ना ले पाओ तो भगवान के ऊपर छोड़ देना, भगवान उसका बदला जरूर लेता है। और रिया की कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। रिया एक हैप्पी फैमिली जीने लगी। इतना सब होने के बाद भी रिया एक अच्छी फैमिली डिज़र्व कर पाई बिकॉज रोहन की वजह से। अगर रोहन जैसे लोग इस दुनिया में हैं तो सच बता रहा हूँ हर लड़की सेफ है। और अगर रिया जैसी ब्रेव गर्ल इस दुनिया में है तो हर लड़की ये जान ले कि वो लड़ सकती है, खुद के लिए स्टैंड भी ले सकती है और बहुत कुछ बदल भी सकती है। उस गांव की परंपरा रिया ने बदल के न जाने कितनी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद होने से बचा ली। बिकॉज़ यार हम देखते हैं वर्जिन वर्जिन वर्जिन, शादी के बाद हमें वर्जिन चाहिए यार, वर्जिन चाहिए, लड़की वर्जिन चाहिए। रियल में दोस्तों ऐसी थिंकिंग हमारी होनी चाहिए। आई I mean mean, तुम खुद सोचो कि अगर तुम किसी रिलेशनशिप में हो तो तुम फिजिकल होना चाहते हो, पर शादी के बाद तुम्हें लड़की वर्जिन चाहिए, क्या ये थिंकिंग सही है? और मैं लड़कियों से भी कहना चाहूँगा कि किसी भी लड़के पे, सब लड़के एक जैसे नहीं होते, रोहन ने साबित कर दिया, बट फिर भी किसी भी लड़के पे इतना भरोसा मत करो कि अपनी पूरी ज़िंदगी उसके हाथ में रख दो कि ये है मेरी ज़िंदगी, तू इसके साथ खेल जितना खेलना चाहता है। ऐसा मत करो, because हो सकता है वो लड़का सिर्फ उसी चीज़ के लिए तुम्हारे साथ रिलेशन में आया हो। और सच बता रहा हूँ, अगर वो लड़का उसी चीज़ के लिए तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में हुआ ना, तो रिलेशनशिप लंबा नहीं चलेगा। रिलेशनशिप की स्टार्टिंग में ही तुम फिजिकल मत हो। अगर वो लड़का तुमसे प्यार करता होगा तो वो कभी भी तुमसे ये चीज़ नहीं चाहेगा। और लड़कों से भी एक छोटी रिक्वेस्ट है, वो वर्जिन है या नहीं, ये सब सवाल करना प्लीज़ बंद कर दो, प्लीज़। हाथ जोड़ के विनती है यार, बुरा लगता है लड़कियों को जब हम पूछते हैं आप वर्जिन हो, पक्का आप वर्जिन ही हो ना, श्योर आप वर्जिन ही हो ना। कभी लड़की तुमसे पूछे तो कैसा लगेगा कि तुम वर्जिन हो। हम लड़के चाहे कुछ भी करें, बट लड़की हम चाहते हैं कि हमें वर्जिन ही मिले। रियल में मैं सब लड़कों को गलत नहीं कह रहा हूँ, बट कुछ लड़कों की थिंकिंग बहुत घटिया होती है इस मामले में। उनको बीवी वर्जिन ही चाहिए, वरना उसको पता नहीं क्या क्या बोला जाता है। इसलिए दोस्तों प्लीज़ अपनी थिंकिंग चेंज करो, प्लीज़ थिंकिंग चेंज करो। ये वर्जिन है ना, ये सारी चीज़ों से दूर उठ जाओ, थोड़ा ऊपर बढ़ो। एक रिलेशनशिप में जब लड़की जाती है तो हो जाती है गलती उससे यार, वो नहीं चाहती कि वो गलती करे, बट कभी-कभी हो जाती है बाई मिस्टेक। अगर वो लड़की ये बात मानती है तो उसको माफ़ करो, और उसने कोई गुनाह नहीं कर दिया, उसने प्यार ही किया था। हर कोई प्यार करता है, उसमें एक छोटी सी गलती उसने कर दी तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दें हम लड़के। और दूसरी बात लड़कियों से भी कहना चाहूँगा, आपकी फैमिली आप पे भरोसा करती है तो अपनी फैमिली का भी भरोसा मत तोड़ो, because आप किसी का भरोसा तोड़ोगे तो हो सकता है कल को कोई आपका भरोसा तोड़े। इसलिए तुम रिलेशनशिप में रहो या ना रहो, वो तुम्हारी हेडिंग है। रिलेशनशिप में आना गलत नहीं है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ठीक है, अगर तुम किसी से प्यार करते हो, रिलेशन में हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट अपनी वर्जिनिटी खो देना वो शायद दिक्कत है। उसमें आपको दस बार नहीं सौ बार सोचना चाहिए कि ये स्टेप मैं उठा रही हूँ, क्या स्टेप सही है या गलत। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो शेयर कर देना, लाइक कर देना, और हाँ ऐसी और स्टोरी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अलविदा, लव you all. और हाँ कमेंट करके जरूर बताना ये वर्जिन वर्जिन होता रहता है हर जगह, क्या ये रियल में होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। आप कमेंट करके ये बात ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अलविदा, लव you all.